आज हम पाँच मिनट में बहुत ही मज़ेदार सा snacks बना करके तैयार करेंगे, जिसे बनाना तो बहुत आसान है ही और घर में रखे कुछ ही सामान से ये बन करके रेडी हो जाते हैं। तो चलिए बनाते हैं। तो सबसे पहले एक पैन को अच्छे से गर्म कर लेंगे, उसमें एक चम्मच तेल डालेंगे। तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा उसमें हम ऐड कर देंगे एक चम्मच ज़ीरा, आधा चम्मच सौंफ और एक चम्मच धनिया को इस तरीके से हाथों से क्रश करके ऐड करेंगे। आप चाहे तो खलबट्टे में इसे कूट भी सकते हैं और इसे अच्छे से हमें मिला लेना है और इसका जब अच्छे सा खुशबू आने लगे तो इसमें ऐड कर देंगे दो से तीन बारीक कटा हुआ लहसुन। लहसुन को हमें अच्छे से पका लेना है, इसका कच्चापन दूर हो जाए और इसके बाद हमें इसमें ऐड कर देना है बारीक कटा हुआ मिर्ची। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो मिर्ची को कम ज़्यादा कर सकते हैं। और यहाँ पे फिर इसके बाद हम ऐड कर देंगे थोड़ा सा करी पत्ता और करी पत्ता को भी इसके साथ अच्छे से मिला देंगे। इसके बाद हम यहाँ पे ऐड कर देंगे एक मीडियम साइज़ का प्याज है जिसे मैंने बारीक कट के ऐड कर दिया है और इसे भी हाई फ्लेम पे हम हल्का सा सौते कर लेंगे। जब प्याज का कलर हल्का सा चेंज हो जाए तो इसमें ऐड कर देंगे बॉइल्ड मैश किया हुआ आलू। तो आलू को मैंने पहले ही उबाल लिया था, इसे अच्छे से छील करके मैंने मैश कर लिया है। गरम-गरम ही आलू को मैश करेंगे तो बहुत ही बढ़िया सी मैश हो जाएँगे। बस ध्यान रहे इतना कि इसमें कोई चंक्स नहीं रहने चाहिए। अब इसके बाद इसमें मसाले ऐड करेंगे तो एक चम्मच ज़ीरा, एक चम्मच धनिया, आधा चम्मच लाल मिर्च, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, साथ ही साथ दो से तीन पिंच हल्दी अच्छा कलर के लिए स्वाद के अनुसार नमक और एक चम्मच चाट मसाला ऐड करेंगे। और इसी के साथ धनिया पत्ता ऐड करके हम बहुत ही अच्छे से इसे मिला लेंगे और लो फ्लेम पे इसे पाँच से सात मिनट के लिए हमें इसी तरीके से चलाते हुए बढ़िया से पका लेना है ताकि जो मसाले हैं वो अच्छे से पक भी जाएं और आलू भी हमारा बढ़िया से सेट हो जाए। तो इसी तरीके से पका लेंगे और इसे रखेंगे हम ठंडा होने के लिए। अब एक तरफ मैंने ले लिया है bread के कुछ स्लाइसेस और इसे हम इस तरीके से लेंगे और जो आलू की स्टफिंग हमने बना करके रखी थी उसे हमें इसके ऊपर अच्छे से स्प्रेड कर लेना है। तो आप चम्मच से, हाथों से जैसे आपको सुविधा लगे उस हिसाब से कर सकते हैं। तो लीजिए मैंने इसे कर लिया है। अब इस तरीके से हम इसके स्लाइसेस कट करेंगे। तो आप अपने मन मुताबिक कोई भी आकार में इसे कट कर सकते हैं। मैं फ़िलहाल इसे लंबे लंबे कट कर रही हूँ और यहाँ पे मैंने तीन हिस्सों में बांटा है इसे और आप चाहे तो इसे और भी छोटा कर सकते हैं, स्क्वायर में भी कट कर सकते हैं। तो मैं इसे और भी पतला करूँगी ताकि ये देखने में और भी ज़्यादा सुंदर लगे। तो इस तरीके से पतले पतले स्ट्राइप्स में इसके कट कर लूँगी। तो अब इसे हम रखते हैं साइड में। अब यहाँ पे मैंने चार से पाँच बड़ा चम्मच मैदा को घोल लिया है और यहाँ पे ब्रेड क्रम्स तैयार कर लिए हैं। इसमें थोड़े से चिली फ्लेक्स ऐड करेंगे और साथ ही साथ थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे ताकि ये भी आ, मतलब सादा ना लगे खाने में, इसमें भी थोड़ा सा फ्लेवर आ जाए। तो बस इसे बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है, हमें कोटिंग कंसिस्टेंसी तक इसे घोलना है। तो अब इसमें हम जो bread के स्लाइसेस रखे हुए थे इसे हमने इसमें ऐड कर देना है अच्छे से डिप करते हुए और bread में अच्छे से कोटिंग कर देनी है इस तरीके से। आप देख सकते हैं वीडियो में बढ़िया से हाथों से दबाते हुए इसे कोट कर देंगे। तो लीजिए मैंने यहाँ पे सारे बना लिए हैं। अब इसके बेस्ट रिजल्ट के लिए मैं इसे रख दूँगी आधे घंटे के लिए फ्रिज में। फ्रिज में रखने से क्या होगा, ये जब हम इसे फ्राई करेंगे तो बहुत ही ज़्यादा ये क्रिस्पी बनेगा। वैसे फ्रिज में रखना ऑप्शनल है, आप चाहे तो इसे तुरंत हाथों के हाथ बना सकते हैं। अब तेल को मीडियम हॉट गर्म करेंगे, मीडियम फ्लेम पे ही हमें इसे फ्राई करना है। लो फ्लेम पे अगर आप फ्राई करेंगे तो ये जो bread के रोल्स हैं वो बिखर जाएँगे, इसलिए हमें इसे मीडियम हाई फ्लेम पे ही फ्राई करना है। और इस तरीके से उलटते पलटते हुए बढ़िया से हमें इसे फ्राई कर लेना है। इस तरीके से आप वीडियो में देख सकते हैं। तो इस तरीके का झटपट snacks आप चाहें तो जब हमने bread की कोटिंग की थी ना, उसे फ्रीज करके भी रख सकते हैं और जब मन करे आप इसे निकालिए, फ्राई करिए और एंजॉय कर सकते हैं। तो इसी तरीके से मैं सारे फ्राई करके रख लूँगी और ये लीजिए बनके तैयार है हमारा बहुत ही मज़ेदार सा क्रिस्पी bread roll. तो recipe अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा।